Throngs का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Throngs का दो तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है। एक तो थ्रोंग का प्लूरल यानी कि बहुवचन होता है Throngs, यानी कि एक से ज़्यादा थ्रोंग को हम Throngs कहते हैं। और थ्रोंग का अर्थ होता है भीड़, मेला, जमघट, जमाव या भीड़ भाड़। तो एक से ज़्यादा भीड़ भाड़ों, मेलों, जमघटों या जमावों को हम Throngs कह सकते हैं। इसके अलावा इसका वर्ब के रूप में भी इस्तेमाल किया जाता है। तो वर्ब के रूप में थ्रोंग का इस्तेमाल जब हम प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में ही, she, it या सिंगुलर थर्ड पर्सन के साथ करते हैं तो रूल के अकॉर्डिंग इसके साथ एस लगाते हैं जिससे Throngs बनता है। और Throngs का अर्थ होता है कि थ्रोंग करता है या करती है। और थ्रोंग करने का अर्थ होता है कसमसाना, भीड़ लगाना, इकट्ठा होना, भीड़ करना या भीड़ करते हुए फिरना। तो Throngs का मतलब हुआ कि कसमसाता है या कसमसाती है, भीड़ लगाता है या लगाती है, इकट्ठा होता है, होती है, भीड़ करता है या करती है, या भीड़ करते हुए फिरता है या फिरती है। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि मॉल में ख़रीदारी करने वालों की भीड़ लग रही थी तो आप कहेंगे there were throngs of shoppers in the mall, there were throngs of shoppers in the mall. या अगर आप ये कहना चाहें कि प्रदर्शनकारियों की भीड़ ने तितर बितर होने के आदेशों की अवहेलना की, तो आप कहेंगे throngs of demonstrators defied orders to disperse. Throngs of demonstrators defied orders to disperse.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।